विजिसा जिले के गंज बसोदा में सीम को करणी सेना के यूग को ने रोट सोके दौरान काले जंडे दिखाए वही अनन्फनन में पुलिस बलने करणी सेना के यूग को से काले जंडे को जब्त कर लिया वही मज़े की बात तो उस समय देखने को मिली जब इस्थानी जंची की साले के सामने जवानों ने काले कपड़े पहने रागीरों की सरयाम तलासी लेना सुरू कर दियो जिससे वह यूवक अपने आप में सहमें नजर आये जैस तम चौराहे पर भाशपा महिला मोर्चा और भाशपा विधी प्रकोष ने भब भी स्वागत किया एडवोकेट सौरप सकसेना ने बंद पड़ी सोनोग्राफी मसीन को जल्द चालू करवाया और जन समस्या से आउगत कराया और नगर में उद्यवक निर्मार की मांग का अवेदन दिया वही युवा भाशपा नेता विपिन जैन ने अपने समर्थकों के साथ स्वागत किया युवा नेता निले सानन ने भी अपने समर्थकों के साथ पूल वर्षा के साथ स्वागत किया वही मंच पर भाशपा के जिला अध्यच राकेश सिंग जादोन ने स्रीमती साधना सिंग को गंज बसोदा से प्रत्यासी बनाने की मांग की पूर विधायक हरी सिंग रग्मन सी ने मंच से जनता को संबोधित किया और अपने विकास कारी को बताया नगर में रोडे नहीं थी सडकों के निर्मार कार्ड मेरे काल काल में हुए हैं सडकों में गड़े थे और धूल उड़ती थी और वहीं जन सबा को संबोधित करते हुए सीमसी उराज सिंग ने कहा कि राजा और महाराजा नहीं चाहते की विकास हो उन्होंने मंच से कहा कि 50 साल में प्रदेश का बंटाधार कॉंग्रेस ने कर दिया था मैंने 15 साल में जो कुछ किया है वो सामने है उन्होंने कहा कि मेरी अपनी जिन्दगी की महातरपूर योजना है वो समवल योजना जिसमें हर गरीब को लाब मिलेगा उन्होंने कहा कि मैंने बसोदा को मीनी स्मार्ट सिटी का दर्जा दिया है जिसके सारे टेंडर पास हो चुके हैं बहुत जल्दी सहर खुब सुरत दिखाई देगा इस दिवाली में किसी के घर में अंधेरा नहीं होगा 2022 तक गरीबों के पक्के घर बनवा देंगे